दोस्तों, अगर आप Redmi mobile के स्क्रीन लॉक का पासवर्ड भूल चुके हैं तो इस वीडियो में आप जानेंगे कि आप पासवर्ड को कैसे क्रैक कर सकते हैं। रेडमी का आपके पास कोई भी मॉडल हो, इस ट्रिक के जरिए आप किसी भी Redmi mobile के पासवर्ड को तोड़ पाएंगे। ठीक है, तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं प्रोसेस। तो इसके लिए आपको सबसे पहले अपने मोबाइल को स्विच ऑफ कर लेना है। इसके बाद आप यहाँ पे 10 से 15 सेकंड वेट करेंगे। अभी आपको यहाँ पे वॉल्यूम अप बटन और पावर बटन दोनों को एक साथ प्रेस करके रखना है जब तक स्क्रीन पर एम आई का लोगो ना आ जाए। जैसे ही लोगो आए तो आपको बटन को छोड़ देना है। इसके बाद आपके सामने ये स्क्रीन आ जाएगी। तो यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान रखना है, यहाँ पर आपकी टच वर्क नहीं करेगी। यहाँ पर क्लियर लिखा भी हुआ है, use volume to select up down, use power key to confirm, यानी कि वॉल्यूम की से आप सिलेक्ट कर सकते हैं और पावर बटन से आप कंफर्म कर सकते हैं। ठीक है, तो आपको यहाँ पे वॉल्यूम बटन से वाइप डाटा के ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आप यहाँ पे पावर बटन से कंफर्म करेंगे। यहाँ पर आपको वाइप ऑल डाटा के ऑप्शन पर आना है। अभी आपको पावर बटन से ओके कर देना है। यहाँ पर आप कंफर्म के ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। अभी पावर बटन से ओके कर दीजिएगा तो आपका मोबाइल का डाटा डिलीट हो जाएगा। इसके बाद पावर बटन को प्रेस कीजिए। अभी आपको रिबूट के ऑप्शन पर आके पावर बटन को प्रेस कर देना है। यहाँ पर आपको रिबूट टू सिस्टम इस ऑप्शन को सिलेक्ट करके पावर बटन से ओके कर देना है। तो आपका मोबाइल यहाँ पे रिबूट हो जाएगा। तो मोबाइल ऑन होने में यहाँ पे 1 से 2 मिनट का टाइम लग जाएगा। तो आपको यहाँ पे थोड़ा वेट कर लेना है और तब तक इस वीडियो को मैं यहाँ पे फास्ट फॉरवर्ड पर लगा देता हूँ। तो मोबाइल की स्क्रीन ऑन होने पर आपके सामने ये स्क्रीन आ जाएगी। तो बस अभी आपको यहाँ पे नेक्स्ट कर देना है। यहाँ पर आपको लैंग्वेज सिलेक्ट करके नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे अपनी कंट्री सिलेक्ट करके नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको पॉलिसी को एक्सेप्ट करना है। अभी आप यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सिम सिलेक्ट करने के लिए बोला जाएगा। तो फिलहाल हमारे मोबाइल में सिम नहीं है तो हम यहाँ पे बस नेक्स्ट पे क्लिक कर देते हैं। इस केस में आप अपने मोबाइल से सिम निकाल के रखेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, तो सिम निकाल देना। ठीक है, तो अभी आपके सामने यहाँ पे वाईफाई का इंटरफेस आ जाएगा। तो आपको यहाँ पे वाईफाई से कनेक्ट होना होगा, तभी आप आगे का प्रोसेस कर पाएंगे। तो वाईफाई से कनेक्ट होने के बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको थोड़ा वेट करना है। तो अभी आपके सामने यहाँ पर ये स्क्रीन आ जाएगी। यहाँ पर आपको don't copy पे क्लिक कर देना है।
तो इसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे आपसे यहाँ पे स्क्रीन लॉक का पासवर्ड पूछा जाएगा। स्क्रीन लॉक का पासवर्ड हमें पता नहीं था, तभी तो हम ये प्रोसेस कर रहे हैं ना। तो अब दूसरा ऑप्शन है यहाँ पे गूगल आईडी। तो जो गूगल आईडी आप इस मोबाइल में यूज़ कर रहे थे उस गूगल आईडी से आप मोबाइल को अनलॉक कर सकते हैं। बट जिनको गूगल आईडी भी नहीं पता वो अपने मोबाइल को अब अनलॉक कैसे करेंगे, तो चलिए अब उसका प्रोसेस देख लेते हैं। तो इसके लिए आपको यहाँ पे बैक आ जाना है, जहाँ पर हमने वाईफाई कनेक्ट किया था आपको उस इंटरफेस पर आ जाना है। तो आपको यहाँ पे नीचे की साइड ऐड नेटवर्क का ऑप्शन शो होगा, तो आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो अभी आपको यहाँ पे कीबोर्ड में यहाँ पे ये आइकन शो हो जाएगा, तो आपको इस आइकन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको सबसे लास्ट में मोर के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अभी आपको यहाँ पे अबाउट पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको प्राइवेसी पॉलिसी पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपको किसी भी टेक्स्ट पर लॉन्ग प्रेस करके रखना है। इसके बाद आपके सामने यहाँ पर ये स्क्रीन आ जाएगी। तो आपको यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे सर्च पे क्लिक कर देना है। तो आपके सामने यहाँ पे ओपरा ब्राउज़र ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। अभी आपको यहाँ पे ऊपर की साइड स्किप पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे अलाउ पे क्लिक कीजिए, तो यहाँ पे ब्राउज़र ओपन हो जाएगा। तो अभी आपको यहाँ पे एक न्यू टैब ले लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है एड रोम। तो आपके सामने पहली वेबसाइट आएगी बाईपास गूगल अकाउंट 2024। तो आपको इस वेबसाइट को ओपन कर लेना है। यहाँ पर आपको सेटिंग पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आप यहाँ पे ओपन पे क्लिक करेंगे तो अभी आपके मोबाइल में सेटिंग ओपन हो जाएगी। इसके बाद आपको यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आ जाना है। यहाँ पर आपको ऐप्स पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आप यहाँ पे मैनेज ऐप्स पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको फाइंड ऐप्स पे क्लिक कर देना है। तो अभी मोबाइल में यहाँ पे गेट ऐप ओपन हो जाएगा। इसके बाद आप यहाँ पे स्किप पे क्लिक करेंगे तो अभी आपको यहाँ पे सर्च करना है एक्टिविटी लॉन्चर। तो आपके सामने एक्टिविटी लॉन्चर एप्लीकेशन आ जाएगा। आपको इस एप्लीकेशन को यहाँ पे इंस्टॉल कर लेना है। तो इंस्टॉल हो चुका है। तो चलिए अब इसे आपको ओपन कर लेना है। यहाँ पर आपको ओके पे क्लिक कर देना है। तो अभी लोडिंग होने के बाद आपके सामने ये स्क्रीन आ जाएगी। इसके बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है सेकंड स्पेस। तो आपको यहाँ पे सेकंड स्पेस फिंगरप्रिंट इस सेटिंग पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आप यहाँ पे स्किप पे क्लिक करेंगे तो अभी आपके सामने मोबाइल की होम स्क्रीन आ जाएगी। मोबाइल पे अभी भी एफ आर पी लॉक लगा हुआ है, स्टेटस बार में देख सकते हैं अभी भी यहाँ पे लॉक का सिंबल शो कर रहा है। तो एफ आर पी लॉक अभी बाईपास करने के लिए आपको मोबाइल की सेटिंग में आ जाना है। इसके बाद आप यहाँ पे अबाउट फ़ोन पे क्लिक करेंगे।
यहाँ पर आपको MIUI version इस पर यहाँ पे सात से आठ बार क्लिक करना है तो आपके मोबाइल में डेवलपर ऑप्शन अनेबल हो जाएगा। अभी आपको यहाँ पे बैक आ जाना है। इसके बाद आपको यहाँ पे एडिशनल सेटिंग ओपन करनी है। यहाँ पर आपको सबसे लास्ट में डेवलपर ऑप्शन की सेटिंग मिल जाएगी, तो आपको इस सेटिंग को ओपन कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पे OEM unlocking की सेटिंग मिल जाएगी, तो आपको इस सेटिंग को यहाँ पे ऑन कर देना है। अभी आप यहाँ पे बैक आएंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे फैक्ट्री रीसेट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप इरेज ऑल डाटा पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे फैक्ट्री रीसेट पे क्लिक कर देना है। अभी आपको यहाँ पे कुछ सेकंड वेट करना है। यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए, दोबारा से वेट करने के लिए बोला जाएगा। अभी आपको यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है, तो आपका मोबाइल यहाँ पे फैक्ट्री रीसेट हो जाएगा। अभी आपको यहाँ पे कुछ सेकंड वेट करना है जब तक मोबाइल यहाँ पे ऑन नहीं हो जाता, और तब तक मैं इस वीडियो को फास्ट फॉरवर्डिंग पे लगा देता हूँ। तो मोबाइल ऑन होने पर आपके सामने ये स्क्रीन आ जाएगी। अभी आप यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे लैंग्वेज सिलेक्ट करके नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अभी आपको यहाँ पे अपनी कंट्री सिलेक्ट करके नेक्स्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको टर्म को एक्सेप्ट करके नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे डायरेक्ट नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो अब आपको यहाँ पे वाईफाई कनेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, बस डायरेक्ट यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिएगा। इसके बाद आप यहाँ पे नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर आपको एक्सेप्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आप यहाँ पे स्किप पे क्लिक करेंगे। अभी आपको यहाँ पे दोबारा से नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे don't agree, अभी दोबारा से नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए। अभी आपको यहाँ पे डिफ़ॉल्ट लॉन्चर यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो थोड़ी सी वेट करने के बाद आपके सामने यहाँ पर नेक्स्ट का ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो आप यहाँ पर देखेंगे आपके मोबाइल की होम स्क्रीन आ जाएगी और साथ ही आप देख सकते हैं स्टेटस बार से अब लॉक का सिंबल हट चुका है, यानी कि अब हमारे मोबाइल से FRP lock हट चुका है, हमारा मोबाइल अनलॉक हो चुका है। तो इस प्रकार से आप किसी भी Redmi Mobile के फ़ोन का लॉक तोड़ सकते हैं। अगर आपको किसी दूसरे मोबाइल का लॉक तोड़ना सीखना है तो आप मुझे उस मोबाइल का नेम कमेंट करके बता सकते हैं।